नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं हूं astrologer ravi gupta और स्वागत करता हूं 8 नवंबर से लेकर के 14 नवंबर के मध्य का संपूर्ण साप्ताहिक राशिफल के मेरे इस विशेष कार्यक्रम में। आज मैं आपको बताऊंगा मेष राशि से लेकर के मीन राशि वाले कैसा रहेगा आपके पूरे सप्ताह का हाल, ग्रहों की कौन-कौन सी स्थितियों में किस प्रकार के सफलताएं आपके जीवन में होने वाली है और अगर ग्रहों की स्थितियों में किसी प्रकार की कोई अस्थिरताएं हैं तो इसको बेहतर बनाने के लिए आपको कौन सा उपाय करना चाहिए, इसकी भी विस्तृत जानकारी मैं दे दूंगा। प्रिय दर्शकों देखिए, साप्ताहिक राशिफल में चंद्रमा की भूमिका अहम होती है, क्योंकि चंद्रमा जो है यह हर सवा दो दिन में अपने राशि को चेंज करते हैं और चंद्रमा का प्रतिनिधित्व जो है हमारे मन पे है, अर्थात चंद्रमा का परिवर्तन हमारे मन को चेंज करता है और मन ही जो है हमारे कर्म को निर्धारित करता है और हमारा कर्म जो है आने वाले भविष्य और भाग्य को तय करता है। इसलिए चंद्रमा की स्थिति को जानना और समझना अत्यंत आवश्यक होता है, ताकि साप्ताहिक राशिफल के इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम को मैं आपको बहुत ही सटीकता से बता पाऊं। सबसे पहले देखिए कि यह सप्ताह चंद्रमा की क्या-क्या स्थिति होने वाली है। प्रिय दर्शकों देखिए, 8 और 9 नवंबर को चंद्रमा रहेंगे धनु राशि में। धनु राशि के स्वामी बृहस्पति होते हैं और चंद्रमा और बृहस्पति का मित्रवत संबंध है। लेकिन धनु राशि में क्योंकि पहले से शुक्र गोचर कर रहा है, अतः चंद्रमा और शुक्र की युति होगी। अतः सभी राशियों वालों को मैं यही बोलना चाहूंगा कि जहां चंद्रमा और शुक्र की युति होती है, यहां पे मनुष्य का मन में थोड़ा सा विचलित स्थिति और खर्च की ओर व्यक्ति ज्यादा प्रेरित होता है और भौतिक सुख सुविधाओं की ओर मन ज्यादा जाते हैं। अतः यह तो समझ में आ रहा है कि इस समय सभी लोग खर्च पर नियंत्रण करने का प्रयास करिएगा। इसके अलावा 10 और 11 तारीख को चंद्रमा रहेंगे मकर राशि में। मकर राशि के स्वामी शनि हैं और शनि मकर राशि में ही जो है वर्तमान समय में गोचर भी कर रहे हैं और बृहस्पति भी जो है अभी मकर राशि में गोचर कर रहे हैं। अर्थात शनि जो है चंद्रमा के साथ युति बना करके विष योग की स्थिति को उत्पन्न करेगा और चंद्रमा गुरु के साथ भी युति बना करके जो है गज केसरी योग की उत्पत्ति करेगा। अर्थात ये दोनों योग जो है बहुत शुभ तो नहीं है, क्योंकि गज केसरी योग लाभकारी फल तो देगा, लेकिन विष योग में सभी राशि वाले थोड़ा सा मानसिक अस्थिरताएं देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये दोनों योगों का फल इसलिए थोड़ा कम मिलेगा क्योंकि बृहस्पति भी ऑलरेडी नीचस्थ है। इसके अलावा बारह और तेरह तारीख को चंद्रमा रहेंगे कुंभ राशि में। कुंभ राशि के भी स्वामी शनि होते हैं, अतः चंद्रमा इस समय लाभकारी फल देंगे, परंतु थोड़ा सा तनाव हो सकता है, तो आपको अपने आत्मविश्वास को बना करके रखने की आवश्यकता रहेगी। और चौदह और पंद्रह तारीख को चंद्रमा आ जाएंगे मित्रगत राशि मीन में। मीन राशि के स्वामी बृहस्पति हैं और चंद्रमा और बृहस्पति की युति शुभ मानी जाती है, अतः मीन राशि में चंद्रमा शुभ फल देगा। अगर बड़े ग्रहों की चर्चा कर ले, क्योंकि बड़े ग्रह जो है यह भी दैनिक राशिफल हो या साप्ताहिक या मासिक राशिफल में अहम भूमिका निभाते हैं, तो ये सप्ताह सिर्फ बारह नवंबर को जो है ना बुध जो है ये अस्तगत रहेंगे, बस यही एक है, यानी व्यापारिक जगत में थोड़ा सा अस्तगत बुध का प्रभाव नकारात्मक हो सकता है, तो आपको ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। अब साप्ताहिक राशिफल को, इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने से पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी जानकारी यह है कि जिन लोगों का भी जन्म आठ नवंबर से लेकर के चौदह नवंबर के मध्य में हुआ है, आप सभी को मेरे तरफ से जन्मदिन की हार्दिक बधाई। ईश्वर करे यह जन्मदिन का साल जो हो आपके लिए सबसे लाभकारी हो। ईश्वर करे आपके हर क्षेत्र में, हर लाइफ में आप सफल हो। मैं ईश्वर से यही कामना करता हूं और अपने तरफ से भी यही कामना करता हूं। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं मेष राशि से लेकर के मीन राशि वाले, कैसा रहेगा हमारा ये साप्ताहिक राशिफल का विशेष कार्यक्रम और कैसा रहेगा आपके जीवन में इसका प्रभाव। सबसे पहले मैं प्रारंभ करूंगा मेष राशि वाले। मेष राशि वाले आठ और नौ तारीख को चंद्रमा आपके कुंडली के भाग्य स्थान में रहेंगे, अतः आपका भाग्य पूर्ण रूपेण साथ देगा। प्रमोशन पदोन्नति के रास्ते अच्छे खुलेंगे। संपत्ति और वाहन का सुख देखने को मिलेंगे। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट के अलावा सामाजिक कर्म क्षेत्रों में आपकी अहम भूमिका रहेगी। छोटी छोटी यात्राओं का लाभ मिलेगा। रिश्तेदारों से प्रॉपर्टी संबंधित मतभेद में कमी देखने को मिलेंगे। उच्च शिक्षा के लाभ की स्थितियां देखने को मिलेंगे और रिश्तेदारों और भाइयों से अगर मतभेद चल रहा था या आपके पैसे फंसे हुए थे वह भी निकल जाएंगे। बहुत हद तक विदेश जाने की संभावनाओं को यह बढ़ाने वाला रहेगा, लेकिन आपको अपने सीनियर अधिकारियों से तालमेल अच्छे बना के रखने पड़ेंगे। दस तारीख और ग्यारह तारीख को नए व्यापार और नए नौकरियों के अपॉर्चुनिटी भी होंगे। माता पिता से तालमेल में सुधार होगा। संपत्ति का लाभ, आत्मविश्वास में वृद्धि और सामाजिक लोगों से विशेष लाभ के योग बनेंगे। आप प्रशासनिक क्षेत्र में हो या नॉर्मल किसी भी क्षेत्र में हो, पदोन्नति के लिए लोग आपको खोजेंगे और आपके कर्म क्षेत्रों का सराहना करेंगे और यहीं से सफलता के रास्ते भी खुलने चालू हो जाएंगे। बारह और तेरह तारीख को मेष राशि वाले आय स्थान का चंद्रमा आय को बढ़ाएगा। उच्च शिक्षा संतान सुखों में वृद्धि करेगा। संतान की तरक्की के अलावा बुद्धिमत्ता का प्रयोग करेंगे। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट इंश्योरेंस वगैरह में ज्यादा लाभ की संभावनाओं के साथ विदेश यात्रा को योगों में वृद्धि करने वाला रहेगा। इस समय चंद्रमा जो है आपके माता से या पिता से धन की प्राप्ति करवाएगा।
संपत्ति की प्राप्ति करवाएगा और हो सकता है तो सारे आपके फंसे हुए पैसे भी वापस मिल जाए। इस समय चंद्रमा जो है आपको प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि करेगा, विवाह के लिए भी उपयुक्त और अच्छे रिश्ते को प्रेरित करने वाला रहेगा। परंतु 14 और 15 तारीख को थोड़ा आपको तनाव की स्थिति देखने को मिलेंगे। माता का स्वास्थ्य खराब रहेगा, अस्थिरताएं हो सकती हैं, किसी से मतभेद हो सकता है, केस मुकदमा या दूसरों के कारण परेशानियां हो सकती हैं। इस समय आपका स्वास्थ्य भी ठीक नहीं रहेगा। मस्तिष्क से संबंधित, हृदय संबंधित और पैरों में कष्ट हो सकते हैं, नेत्र संबंधित समस्याएं हो सकती हैं। तो आपको इस समय बहुत ही सावधान रहना पड़ेगा और ध्यान से हर काम को करना पड़ेगा। अगर उपाय की चर्चा करें तो पूरे सप्ताह आपको कौन सा उपाय करना चाहिए इसकी जानकारी मैं दे दूं। पूरे सप्ताह आपको क्या करना है, सफेद रसगुल्ला भगवान शिव को अर्पित करना है, परंतु 14 और 15 तारीख को चंदन के तिलक अवश्य लगाइएगा। वृषभ राशि वाले, अगर आपके साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करना चाहेंगे, सबसे पहला देखिए, सप्ताह का शुरुआत 8 और 9 तारीख को धन की प्राप्ति के रास्ते खुलेंगे, प्रेम विवाह में कुछ अच्छे रास्ते खुलेंगे, धन संचय होगा, पारिवारिक तालमेल आपके अच्छे होंगे। परंतु इस समय थोड़ा सा घरेलू मतभेद, छोटे भाई बहनों और रिश्तेदारों से मतभेद या सरकारी कामकाज में दिक्कत हो सकता है। इस समय आपको गले संबंधित और पेट और पैरों में समस्या हो सकती है, तो आपको ध्यान देने वाली विशेष बातें रहने वाली रहेंगी। 10 तारीख और 11 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के भाग्य स्थान में आ जाएंगे। हालांकि गज केसरी योग के साथ में जो है विष योग भी रहेंगे, फिर भी आपका भाग्य साथ देगा। आत्मविश्वासी रहिएगा। सरकारी कामकाज का लाभ आपको बहुत ही बेहतर देखने को मिलेंगे। रिश्तेदारों से और भाई बहनों से जो तालमेल खराब हुए थे उसमें सुधार के अलावा खानदानी प्रॉपर्टी संबंधित लाभ मिल जाएंगे। छोटी छोटी के अलावा बड़ी यात्राओं का सफल आपको योग बनेंगे। संतान सुख के अलावा जो है आपके जीवन में आपके संतान तरक्की के रास्तों की ओर भी जाएंगे। 12 और 13 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के कर्म क्षेत्र में आ जाएंगे। कर्म क्षेत्र में आना वृषभ राशि वाले लाभकारी रहेंगे। अतः 12 और 13 तारीख को नए व्यापार और नए नौकरियों के अपॉर्चुनिटी मिल जाएंगे। अपने व्यापार और अपनी नौकरी को लेकर के चिंतित थे, सीनियर अधिकारी को लेकर के चिंतित थे, परिवार के माता पिता आपको सपोर्ट नहीं कर रहे थे या सामाजिक लोग आपको सपोर्ट नहीं कर रहे थे, सपोर्ट करना चालू कर देंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात इस समय यह भी रहेगा, विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते भी आएंगे। आपकी तृतीय संतान को लेकर के जो आपके जीवन में कष्ट चल रहे थे वह ठीक हो जाएंगे। गले संबंधित और पैरों में जो कष्ट चल रहे थे इसमें कमियां देखने को मिलने चालू हो जाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि माता से लाभ और वाहन और संपत्ति के सुख देखने को मिलेंगे। 14 और 15 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के आय स्थान में आ जाएंगे वृषभ राशि वाले, यानी 14 और 15 लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट के लिए बहुत बेहतर रहेगा।
आप बड़े इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बुद्धिमत्ता का प्रयोग करेंगे, लाभ मिलेगा। किसी प्रकार का उच्च शिक्षा ग्रहण करना है, अच्छे कॉलेज वगैरह में एडमिशन कराने हैं या किसी का भी कोई रिजल्ट आने वाला है तो आपके लिए लाभकारी सिद्ध होने वाला रहेगा। प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि दिखेंगे। किसी कारण से संतान आपसे विमुख या मतभेद की स्थितियां में चल रहे थे, उनमें सुधार हो जाएगा, रिश्ते आपके ठीक हो जाएंगे, मानसिक शांति देखने को मिलेंगे। इसके साथ में जो है कॉन्फिडेंट और आत्मविश्वास बहुत ज़्यादा आपके अंदर देखने को मिलेंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि 14 और 15 तारीख को जो है आपके सारे फंसे हुए पैसे तो निकल ही जाएंगे, विदेश जाने की संभावनाओं में वृद्धि दिखेंगे। फिर भी पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाने के लिए 8 और 9 तारीख को जल में दूध मिला करके शिवलिंग पे चढ़ाइएगा। आप पूरे सप्ताह घर से निकलने से पूर्व जो है आप या तो पनीर का या सफ़ेद रसगुल्ले का सेवन अवश्य करिएगा। 5 बार ओम नमः शिवाय का जाप कर लेना आपके लिए बेहतर रहेगा। मिथुन राशि वाले, अगर आपके लिए साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करना चाहें, सप्ताह का शुरुआत जो होगा यानी आपके जीवन में जो है 8 और 9 तारीख को चंद्रमा सप्तम स्थिति में रहेंगे, जो लाभकारी अवस्था है। अतः 8 और 9 तारीख को आप अपने नौकरी या व्यवसाय को लेकर के परेशान थे, वह ठीक हो जाएंगे। 8 और 9 तारीख को वैवाहिक जीवन में सुधार होगा, विवाह के लिए बहुत अच्छे अच्छे रिश्ते आएंगे। कर्म क्षेत्रों में या समाज में मान सम्मान में विशेष वृद्धि देखने को मिलेंगे। सारे फंसे हुए पैसे आपके निकल जाएंगे। आप किसी को पसंद करते हैं लेकिन सामने वाला आपको इग्नोरेंस कर रहा था, यह बात बनेगी और हो सकता है कि आपको एक्सेप्ट भी कर ले। इसके अलावा जो है चंद्रमा आपके जीवन में जो है चारों तरफ से धन की बरसात कराने वाला रहेगा। विदेश जाने की संभावनाएं तो बहुत अच्छी रहेंगी, लेकिन नौकरी या व्यवसाय में बदलाव के कुछ अच्छे अवसर भी प्राप्त होंगे। 10 तारीख और 11 तारीख को गज केसरियों के साथ में विष योग भी रहेंगे। अतः 10 और 11 तारीख को पेट संबंधित और पैरों में थोड़ा कष्ट, ससुराल पक्ष मतभेद या दाम्पत्य जीवन में मतभेद हो सकता है, तो आपको इन चीजों पे ध्यान देना है। हालांकि इसके अलावा चंद्रमा देखेगा तो अपनी राशि को तो धन की प्राप्ति होगी, पुराने रिश्ते लोगों से सुधारेंगे। इसके अलावा जो है फंसे हुए पैसे भी आपके निकल जाएंगे। सरकारी कामकाज का बड़ा लाभ और पिता की तरक्की के रास्ते भी खुल जाएंगे। पारिवारिक कलह की स्थितियों में कमी तो दिखेगा, परंतु इस समय अपने स्वास्थ्य का और आलस्यपन को त्याग करके रखिए, मतलब स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा और आलस्यपन का विशेष ख्याल रखिएगा। 12 और 13 तारीख को चंद्रमा भाग्य स्थान में आ जाएंगे। यह नियमता शुभ और लाभकारी स्थिति में रहेंगे। अतः 12 और 13 तारीख को भाग्य साथ देगा, प्रमोशन के रास्ते खुलेंगे। रिश्तेदारों से, परिवार वालों से तालमेल के अलावा खानदानी प्रॉपर्टी के विवाद भी दूर हो जाएंगे और आपको बाहर जाना है उसके लिए लाभकारी समय रहेगा। 14 और 15 पूरे सप्ताह का सबसे सुंदर समय होने वाला है। अतः 14 और 15 तारीख को जो है मिथुन राशि वाले नए व्यापार और नौकरी का अवसर मिलेंगे। आप मनोनीत होइएगा, सम्मानित होइएगा, माता पिता के तालमेल अच्छे होंगे, भूमि मकान वाहन संपत्ति का लाभ मिलेगा, मानसिक शांति भी आपके जीवन में देखने को मिलेंगे। फिर भी पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो पूरे सप्ताह में आप 10 और 11 तारीख को घर से निकलने से पूर्व जो है कोशिश करिएगा भगवान शिव को या गणेश जी को पेड़े का भोग लगाने का। आप पूरे सप्ताह सफेद चंदन का तिलक लगाइए। हो सके तो घर से निकलने से पूर्व प्रत्येक दिन गन्ना या गन्ने का जूस माता लक्ष्मी को जो है आप भोग लगाते हैं, बहुत अच्छा मिलेगा फल। कर्क राशि वाले, अगर आपके लिए साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करना चाहें, सबसे पहला देखिए क्या है सप्ताह का शुरुआत, यानी 8 तारीख और 9 तारीख को जो है कर्क राशि वाले चंद्रमा आपकी कुंडली के षष्ठेश रहेंगे। देखिए नियमतः यह शुभ नहीं माना जाता है, अतः 8 और 9 तारीख को पेट में और पैरों में कष्ट की स्थितियां देखने को मिलेंगी। मानसिक तनाव और आलस्यपन हावी हो सकता है। जब भी आलस्यपन मनुष्य के अंदर आता है उसके पतन के रास्ते खुलते हैं। अतः 8 और 9 तारीख को अपना ध्यान रखिएगा, पिता से मतभेद नहीं करिएगा और कर्म की ओर विशेष मेहनत करने की कोशिश कीजिएगा। कोई जरूरी नहीं है कि ग्रह हमेशा परेशान करे तो आप परेशान हो जाइए, उसके रास्ता को बताने के लिए ही तो हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं, तो आपको ये चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा। 10 तारीख और 11 तारीख को जो है कर्क राशि वाले आपके विवाह के लिए बहुत ही अच्छे रिश्ते आएंगे। नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन के अच्छे ऑफर मिलेंगे। पार्टनरशिपिंग के रिलेशन में सुधार होगा और दाम्पत्य जीवन के भी रिलेशन में सुधार की स्थितियां देखने को मिलेंगी। लग्न को देखेगा चंद्रमा सातवीं दृष्टि से तो आपके मान सम्मान में वृद्धि होगा। पिता की तरक्की और पिता से तालमेल में सुधार के अलावा संपत्ति का लाभ भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो है 12 और 13 तारीख को चंद्रमा जो है आपकी कुंडली के अष्टम स्थान में रहेंगे और गज केसरी योग के अलावा विष योग भी बनाएंगे। अतः 12 और 13 तारीख का जो सिचुएशन रहेगा कर्क राशि वाले, आपको इस समय संघर्ष और स्ट्रगल देखने को मिलेंगे। धन संचय में दिक्कत होगा, लव रिलेशन में थोड़े विवाद हो सकते हैं और मेंटल टेंशन हो सकता है। पैर और पेट में कष्ट के अलावा कुछ लोग आपको कानूनी परेशानियों में फंसा सकते हैं और इसके अलावा जो है ससुराल पक्ष से तालमेल खराब हो सकता है। तो आपको 12 और 13 तारीख को ध्यान देना ही पड़ेगा, इसके लिए कुछ भी हो जाए। इसके अलावा जो है 14 और 15 तारीख को जो है लास्टली सप्ताह में कुछ बड़ा होने वाला है, यानी 14 और 15 तारीख को नए व्यापार के नौकरी के अवसर मिलेंगे। आप अप्रोच कर रहे थे किसी सीनियर अधिकारी को या व्यापार में कोई बड़े डील के लिए कुछ बड़े बिजनेसमैन को अप्रोच कर रहे थे, उससे रिलेटेड आपके लिए अच्छी स्थितियों में सुधार देखने को मिलेंगे। धार्मिक यात्राएं भी होंगी, सरकारी कामकाज का पूर्ण रूपेण फल मिलने वाला रहेगा। छोटे भाई बहनों के अलावा बड़े भाई बहनों से तालमेल में सुधार देखने को मिलेंगे और पराक्रम में वृद्धि होगा। जब पराक्रम मनुष्य का बढ़ता है तो इंसान कोई भी काम कर सकता है। तो आपके जीवन में पराक्रम में वृद्धि होगा और यही पराक्रम जो है आपको अच्छे रास्ते खोलेंगे और रिश्तेदारों के अलावा सभी जगह फंसे हुए पैसे भी आपके निकल जाएंगे। अब प्रश्न उठता है कि पूरे सप्ताह क्या करना चाहिए। देखिए मैं स्पष्ट तौर पे बोलूँ, पूरे सप्ताह ठीक नहीं है। अतः पूरे सप्ताह प्रत्येक दिन जो है पहले शिवलिंग पर जल चढ़ाइए, फिर उसके ऊपर चावल अर्पित करिए और ओम चंद चंद्राय नमः मंत्र का 11 बार जाप करना और पुनः जो है चावल के ऊपर जल चढ़ा देना है। कंटिन्यू सप्ताह करिए, ज्यादा बेहतर फल मिलेगा आपके लिए कर्क राशि वाले।
सिंह राशि वाले, अगर आपके लिए साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करें, देखिए सप्ताह का शुरुआत जो होगा आपके जीवन में 8 और 9 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के पंचम स्थान में रहेंगे। बहुत अच्छा है क्योंकि पंचम स्थान त्रिकोण स्थान होता है तो इसको शुभ माना जाता है। अतः 8 और 9 तारीख को चंद्रमा आपको कर्ज और लोन के परेशानियों से बाहर निकालेंगे। आप कर्ज की मुक्ति भी करिएगा, कर्ज की समाप्ति के अलावा कर्ज लेना चाहते हैं तो वह भी मिल जाएगा। 8 और 9 तारीख को जो है आपके जीवन में नौकरी में तरक्की, सरकारी नौकरी में तरक्की, उच्च शिक्षा, संतान के सुखों में वृद्धि और आपकी बुद्धिमत्ता में विशेष वृद्धि दिखेंगे। 8 और 9 तारीख को आपके जीवन में लॉटरी सट्टा का शेयर मार्केट का लाभ तो मिलेगा ही, सभी तरफ से फंसे हुए अचानक पैसे भी आ जाएंगे और दाम्पत्य जीवन या लव रिलेशन में फीलिंग की कमी आ रही थी वह ठीक हो जाएंगी, यानी आपका प्यार पुनः ठीक हो जाएगा। 10 तारीख और 11 तारीख को जो है थोड़ा अस्वस्थता, मानसिक अस्थिरताएं और तनाव आपके जीवन में दिखेगा। इस समय थोड़ा सा पेट और पैरों में कष्ट की स्थिति हो सकती है। धन का व्यय होगा पर जेन्युइन जगह पे होगा, लेकिन छोटी छोटी यात्राओं से परेशानियां थोड़ी हो सकती हैं। हालांकि 10 और 11 तारीख को विदेश जाने की संभावनाएं या विदेशों से रिलेटेड कुछ लाभ की स्थितियां देखने को मिलेंगी, लेकिन आपको अपने क्रोध पे और आलस्य पे, क्रोध पे नियंत्रण रखना पड़ेगा। आप नियंत्रण नहीं रखेंगे तो राशिफल देखने से क्या फायदा। 12 तारीख और 13 तारीख को जो है आपके जीवन में विवाह के लिए रिश्ते बहुत ही अच्छे आएंगे। 12 तारीख और 13 तारीख को जो है आपके प्रेम संबंध भी स्थापित होंगे। 12 और 13 तारीख को जो है परिवार के लोगों से आप थोड़ी दूर हो सकते हैं और आप व्यापारिक स्थितियों में लाभ की संभावनाएं बढ़ेंगे। 12 और 13 तारीख को जो है जीवन आपका बहुत ही खुशहाल रहेगा और छोटी छोटी यात्राओं के लाभ के अलावा थोड़े धन के व्यय तो जरूर होंगे, लेकिन मानसिक शांति आपको देखने को मिलेंगी। 14 और 15 तारीख को आपके पैसे पैसे थोड़े खर्च हो सकते हैं, थोड़ा अस्वस्थता, पेट और पैरों में और यूरिन संबंधी थोड़े से कष्ट की स्थितियां देखने को मिलेंगी। हालांकि 14 और 15 तारीख को मित्रगत राशि में चंद्रमा रहेंगे, अतः दाम्पत्य जीवन में ससुराल पक्ष से किसी प्रकार के तालमेल आपके खराब नहीं होंगे, लेकिन बस यही है कि अपने आप को आपको बहुत बेहतर रखना पड़ेगा, ये मैं बोलना चाहता हूँ। फिर भी पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाने के लिए सिंह राशि वाले आपको क्या करना चाहिए? पूरे सप्ताह को बेहतर बनाने के लिए कोशिश कीजिए कि प्रत्येक दिन घर से निकलने से पूर्व पेड़े का सेवन करने के लिए, और अगर चाहते हैं कि बेहतर बनाए पूरे सप्ताह को तो कोशिश कीजिए प्रत्येक दिन थोड़ा साबूदाने का खीर बना करके जो है माता लक्ष्मी को भोग लगाने का, तो आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा सिंह राशि वाले।
कन्या राशि वाले, अगर आपके लिए साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करना चाहें तो देखिए, सप्ताह का शुरुआत जो होगा यानी 8 तारीख और 9 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के चतुर्थ स्थान में रहेंगे। कन्या राशि वाले, केंद्र में चंद्रमा का जाना लाभकारी है क्योंकि आपकी कुंडली में चंद्रमा आईएएस होते हैं। अतः 8 और 9 तारीख को आय बढ़ जाएगा, संपत्ति का लाभ मिलेगा, मानसिक शांति देखने को मिलेंगे, माता पिता से तालमेल आपके ठीक हो जाएंगे, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा और इसके अलावा पैसे की कमी तो हो ही नहीं सकती है, बहुत पैसे आएंगे, एकदम समझना है। 10 और 11 तारीख को चंद्रमा पंचमेश हो जाएंगे, संतान सुख, लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में लाभ, सरकारी कामकाज के अलावा पिता से और बड़े भाई बहनों के अलावा माता से तालमेल आपके बहुत ही अच्छे रहेंगे। 10 और 11 तारीख को सरकारी कामकाज में आपके अपॉर्चुनिटी को सराहना मिलेगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, 10 और 11 तारीख को रिसर्च वगैरह के क्षेत्र में आपकी पदोन्नति देखने को मिलेंगी। आपको 12 और 13 तारीख को थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा कन्या राशि वाले, क्योंकि इस समय थोड़े कर्ज बढ़ सकते हैं, व्यर्थ के धन व्यय हो सकते हैं। तो अगर आप 12 और 13 तारीख को अपने धन के व्यर्थ के धन पे नियंत्रण नहीं करिएगा तो देखिए दिक्कत हो सकता है। इस समय थोड़ा सा पेट, पैरों में और गले के रोग से परेशानी हो सकती है, कोल्ड हो सकता है या अत्यधिक बॉडी में हिटनेस आ सकता है। इसके अलावा जो है मेंटल पीस में कमी देखने को मिलेंगे। तो आपको 12 और 13 तारीख को अपने आप को बहुत अच्छे से रखना है और काम में आलस्यपन नहीं करना, शत्रुता नहीं करना है और पिता से तालमेल बेहतर बना के रखना है। 14 और 15 तारीख को पुनः चंद्रमा आ जाएंगे केंद्र में। अब आय का मालिक जब केंद्र में आएगा तो पार्टनरशिपिंग के व्यापार से अत्यधिक धन की प्राप्ति होगी, विदेश जाने की संभावनाएं भी बढ़ जाएंगी। विदेशों में परिवर्तन करना चाहते हैं व्यापार या नौकरी में तो उसके लाभ बहुत अच्छे बनेंगे। आपके विवाह के लिए बहुत ही अच्छे रिश्ते आएंगे, आपके जीवन साथी भी आपको पूर्ण रूपेण सपोर्ट कर देंगे या करने वाले रहेंगे। इसके अलावा जो है प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि देखने को मिलेगा और आत्मविश्वास तो बहुत बेहतर रहेगा। मतलब 14 और 15 तारीख का जो समय है आपके लिए कन्या राशि वाले, ये ईश्वर की कृपा से माइंड ब्लोइंग समय रहेगा। बस आपको 12 और 13 तारीख को जो है ध्यान रखना है। 12 और 13 तारीख को खीर का सेवन अवश्य करिए दोनों दिन, और पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाने के लिए चंदन का तिलक लगा लीजिए और ओम चंद चंद्राय नमः मंत्र का जाप करिए। हो सके तो आप पूरे सप्ताह ज्यादा सफेद रंग के वस्त्र का प्रयोग करिएगा तो आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा, या ऑफ वाइट भी कर सकते हैं कन्या राशि वाले। तुला राशि वाले, अगर आपके लिए साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करना चाहें तो देखिए, सप्ताह का शुरुआत जो होगा 8 और 9 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के तृतीय स्थान में रहेंगे। तृतीय स्थान का चंद्रमा शुभकारी और लाभकारी होता है। अतः तुला राशि वाले, ऐसे तो आपके ऊपर शनि के ढैया है, लेकिन चंद्रमा जब प्रभावशाली और बलशाली हो जाए तो बेहतर है। यानी इस बुरे वक्त में भी आपके लिए देखिए कितना लाभ मिलने वाला है। यानी 8 और 9 तारीख को पराक्रमी रहिएगा।
आपको खंदानी प्रॉपर्टी का विवाद दूर होगा, सरकारी कामकाज का लाभ होगा, धार्मिक यात्राएं भी होंगी, उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क भी स्थापित होंगे, उच्च शिक्षा, तृतीय संतान की तरक्की, गले के रोग में राहत, हृदय के रोग में राहत और इसके अलावा कुछ मित्रों के द्वारा या कुछ रिश्तेदारों के द्वारा एक बड़े अपॉर्चुनिटी आपके जीवन में आने वाले रहेंगे। 10 तारीख और 11 तारीख को भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का लाभ मिल जाएगा। माता पिता के तालमेल आपके ठीक हो जाएंगे। मानसिक शांति, हृदय संबंधित रोग की समस्याओं से मुक्ति और मान सम्मान और समाज में बहुत ज्यादा प्रतिष्ठा बढ़ने चालू हो जाएंगे। यही नहीं, 10 और 11 तारीख को लिटिगेशन तो प्रॉपर्टी का दूर होगा ही होगा, मनचाहा वस्तु भी, वह गैजेट्स हो या कुछ भी हो, आप प्राप्त करिएगा। कई दिनों से नौकरी के लिए तलाशरत थे, नहीं लग पा रहा था, तो 10 और 11 तारीख को पूर्ण रूपेण मिलेगा। मेहनत भी करने पड़ेंगे, बिना मेहनत के कुछ नहीं होते हैं। 12 और 13 तारीख को चंद्रमा हो जाएंगे पंचमेश, जो विवाह के लिए बहुत ही अच्छे रिश्तों को लाएंगे। आपके पिता आपको बुद्धिमत्ता के अलावा फाइनेंशियली यानी पैसे से सपोर्ट कर देने वाले रहेंगे। यही नहीं, 12 और 13 तारीख को संतान सुख में वृद्धि, संतान सुखों में वृद्धि, संतान तरक्की में वृद्धि, उच्च शिक्षा का वृद्धि, कोई रिजल्ट वगैरह आना है तो वह पॉजिटिवनेस रहेगा। विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट में लाभ की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। बस यही है तुला राशि वाले, पूरे सप्ताह में आपका 14 और 15 तारीख का जो समय रहेगा ना, इस समय सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि देखिए इस समय चंद्रमा हो जाएंगे षष्ठेश, हालांकि मीन राशि में रहेंगे तो पिता से तालमेल बेहतर बनाना होगा, कर्ज और शत्रुता बढ़ सकता है, तो आपको ध्यान देना है। कुछ चीजें कर्म से बदलती हैं, तो इस समय आपको अपने कर्म पे फेरबदल करना है, आलस्यपन का त्याग करना है, क्रोध नहीं करना है और व्यर्थ के धन व्यय नहीं करने हैं, तो आप बच जाइएगा। फिर भी पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो पूरा सप्ताह आपको क्या करना है, बहुत ही आसान उपाय बताता हूं। प्रत्येक दिन माता लक्ष्मी या दुर्गा जी को प्रत्येक दिन लाल पुष्प अर्पित करिएगा या लाल गुलाब अर्पित करिएगा और बतासे का भोग प्रत्येक दिन भगवान शिव को अर्पित करिए। हो सके तो आप इसको प्रसाद के रूप में ग्रहण भी करिए, तो आपके लिए पूरा सप्ताह बहुत ही बेहतर रहेगा। तुला राशि वाले। वृश्चिक राशि वाले, अगर आपके लिए साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करना चाहे तो देखिए, सप्ताह का शुरुआत जो होगा यानी 8 और 9 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के धन स्थान में रहेंगे। वृश्चिक राशि वाले, चंद्रमा आपकी कुंडली के भाग्य के मालिक होते हैं, अतः चंद्रमा शुभ होता है आपके लिए। तो ये 8 और 9 तारीख को जब धन स्थान में रहेंगे तो धन के रास्तों को खोलेगा। आपके सरकार के पास पैसे फंसे हुए थे, कोई सीनियर अधिकारी उस साइन ही नहीं कर रहा था, ये अड़ंगा कर रहा था, ये आपके प्रमोशन को ही नहीं बढ़ने दे रहा था, क्योंकि प्रमोशन बढ़ेंगे तो आय बढ़ेंगे, तो आपका समय लाभकारी रहे, क्योंकि आप बोलिएगा और जब आप बोलिएगा तभी आपका काम बनेगा। तो 8 और 9 तारीख को आप बोल के अपना काम निकालने वाले रहिएगा और आप बोलिएगा आपका भाग्य भी साथ देगा और जेन्युइनिटी वाली बात बोलिएगा। ऐसे तो आप सत्य बोलते हैं। 10 और 11 तारीख को चंद्रमा पराक्रमी हो जाएंगे और अपनी राशि को भी देखेंगे। 10 और 11 तारीख को समाज के लोगों से, रिश्तेदारों से, भाई बहनों से धन की प्राप्ति, संपत्ति की प्राप्ति, सरकारी कामकाज मिलने की संभावनाएं और बहुत ही ज्यादा पराक्रमी फील करिएगा। यही कारण है कि 10 और 11 तारीख को जो है सभी यात्राएं आपके लिए सुखद रहेंगी। आप यात्राओं पे जाइएगा भी, भाग्य भी साथ देगा, आपके सीनियर अधिकारी आपके मन चाहा जगह प्रमोशन और पदोन्नति भी दे देंगे। और यही नहीं, किसी कारण से आपके भाई बहन अगर सपोर्ट नहीं कर रहे थे तो वह भी कर देंगे। और 12 और 13 तारीख को भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का लाभ मिल जाएगा। आपकी माता या पिता जो आपके खिलाफ हुए थे और उनका सपोर्ट में रहना अत्यंत आवश्यक है, तो 12 और 13 तारीख को फुल्ली आपके सपोर्ट में आ जाएंगे। यही नहीं, 12 और 13 तारीख को धन की प्राप्ति, पारिवारिक सुखों में और ख्याति में वृद्धि, और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, किसी रिजल्ट वगैरह अगर पढ़ाई से रिलेटेड आने वाला है तो पॉजिटिवनेस के अलावा जो है वैवाहिक जीवन बहुत ही अच्छा रहने वाला रहेगा। 14 और 15 तारीख को चंद्रमा हो जाएंगे पंचमेश, अतः संतान सुखों का गुड न्यूज मिल सकता है। उच्च शिक्षा, मन चाहे जगह पे एडमिशन, विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट, प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि के अलावा जो है धार्मिक कृत्य आपके जीवन में देखने को मिलेंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, इस समय अपनी बुद्धिमत्ता के बल पे अपने सीनियर को आप खुश करिएगा, अपनी बुद्धिमत्ता पे के बल पे आप आय को अर्जित करने वाले रहिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि थोड़ा रिस्क लेकर के आप अपने काम को सफल बनाइएगा जो आपको सम्मानित करेगा। फिर भी पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं वृश्चिक राशि वाले, तो हम एक ही बात बोलेंगे, पूरे सप्ताह सिर्फ हनुमान चालीसा का पाठ करिए और प्रत्येक दिन हो सके तो आप सैटरडे को या संडे को ही आटे का चूरमा बना लीजिए, मिश्री या चीनी डाल के, और प्रत्येक दिन उसको गणेश जी को भोग लगाइए और उसका सेवन करके घर से निकलिए, क्योंकि ये सप्ताह बेहतर दिख रहा है वृश्चिक राशि वाले। धनु राशि वाले, अगर आपके लिए साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करना चाहें तो देखिए, सप्ताह का शुरुआत जो होगा 8 और 9 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के लग्न में रहेंगे। तो ये जब लग्न में रहेंगे तो धनु राशि वाले मित्रगत लग्न हो गया आपका, तो धनु राशि वाले 8 और 9 तारीख को पराक्रमी रहिएगा। ससुराल पक्ष से रिलेटेड किसी प्रकार का विवाद में आपका विजय तय है होना। खानदानी प्रॉपर्टी विवाद में भी आपका विजय होना तय है। कुछ लोग आपके प्रतिष्ठा को धूमिल करना चाह रहे थे, तो इस समय आप बहुत ही आत्मविश्वास और कॉन्फिडेंट रहिएगा ना, तो अपनी प्रतिष्ठा को धूमिल नहीं होने दीजिएगा। तो आपको मेहनत करके अपनी प्रतिष्ठा को बचा के रखना होगा। और ऐसे भी देखिए शनि के साढ़े साती है तो संघर्ष तो चल ही रहा है जीवन में। 10 तारीख और 11 तारीख को आपके जीवन में चंद्रमा धनेश हो जाएंगे और अपनी राशि को देख लेंगे, यानी पूरे सप्ताह के सबसे बेहतर समय फील हो जाएगा। देखिए 10 तारीख और 11 तारीख को पारिवारिक कलह दूर हो जाएंगे।
अपनी वाणी के दम पे और अपनी बुद्धिमत्ता के दम पे सभी लोगों से रिश्तों को आप ठीक करिएगा। यह समय नौकरी और व्यवसाय के परिवर्तन के लिए बेहतर है। दाम्पत्य जीवन और लव रिलेशन में सुखों की वृद्धि दिखेंगी। आपके जीवन में जो है सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि लव रिलेशन खराब हो चुका था, वह पुनः वापस आ जाएंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि इस समय आपके अंदर जो आत्मविश्वास खत्म हो चुका था, मन में इतना नेगेटिव आ चुका था कि अब मेरे से कुछ नहीं होगा, वह पुनः वापस आएगा और खानदानी प्रॉपर्टी का लाभ मिलेगा, बिकेगा और लाभ मिल जाएगा। यह आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। 12 और 13 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के तृतीय घर में आ जाएंगे और भाग्य स्थान को देखेंगे, सिंह राशि को, जो लाभकारी है। अतः 12 और 13 तारीख को जो है धनु राशि वाले पराक्रमी रहिएगा। छोटी छोटी यात्राओं के अलावा धन की प्राप्ति होगी। इस समय आपके जीवन में जो है खानदानी प्रॉपर्टी का लाभ मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि इस समय आपके देश विदेशों में ख्याति बढ़ने लगेंगी। विदेश यात्राओं का बेहतर लाभ मिलना चालू हो जाएगा। रिश्तेदारों से, भाई बहनों से तालमेल बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। लोग आपके कर्म क्षेत्रों का सराहना करना चालू कर देंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि आप लोगों को दिखाएंगे कि मेरे अंदर भी हिम्मत है कुछ करने का। 14 और 15 तारीख को परिवार के हर लोग आपको सपोर्ट कर देंगे। शिक्षा, संपत्ति का लाभ मिलेगा। संतान की तरक्की और माता पिता से तालमेल आपके ठीक हो जाएंगे। ससुराल पक्ष से तालमेल आपके जीवन में बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और इस समय जो है अपनी बुद्धिमत्ता के बल पे, अपने कर्म के बल पे सीनियर अधिकारी आपको सपोर्ट करने वाले रहेंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, किसी कारण से डिवोर्स नहीं चाहते थे और आप चाहते थे कि रिश्ते प्रबल हो जाए, तो यह समय उसके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। पेट और पैरों की समस्याएं और हृदय की समस्याओं में सुधार दिखने चालू हो जाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या कि इस समय भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का लाभ मिल जाएगा। माता के द्वारा प्राप्ति हो जाएगी धन की। विदेश जाने की संभावनाओं में अच्छे अवसर देखने चालू हो जाएंगे। ऐसे तो देखिए धनु राशि वाले पूरे सप्ताह है तो बहुत बेहतर, लेकिन फिर भी पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो उपाय आपको अवश्य बताऊंगा। तो पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाने के लिए लड्डू प्रत्येक दिन जो है ना आपको विष्णु जी को भोग लगाना है। और कर्म क्षेत्रों पर निकलने से पूर्व हो सके पेड़े का सेवन अवश्य करिए। पूरे सप्ताह कोशिश कीजिए ऑफ व्हाइट रंग का कपड़े का यूज करने का। मकर राशि वाले, अगर आपके लिए साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करें, देखिए सप्ताह का शुरुआत जो होगा 8 और 9 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के द्वादश हो जाएंगे। एक तथ्य को समझा देते हैं मकर राशि वाले, चंद्रमा आपकी कुंडली में मार्केश होता है तो ये द्वादश स्थान पर रहेंगे। अतः 8 और 9 तारीख को आपके जीवन साथी से, आपके जीवन में साझा व्यापार वाले लोगों से यानी पार्टनर से, और व्यापार के अलावा नौकरी में अस्थिरताएं देखने को मिलेंगी। कुछ लोग इस समय आपको फंसाने का प्रयास करेंगे, मानसिक तनाव देने का प्रयास करेंगे और बेवकूफ बना करके धन खर्च करवाएंगे। और आपको धन की कमी होगी तो आप ज्यादा ब्याज पे पैसे ले सकते हैं, ये गलती मत करिएगा। और सिर दर्द और पाचन शक्ति तो खराब रहेगा ही 8 और 9 तारीख को। जीवन साथी से तो मतभेद रहेंगे ही, तो आपको चालाकी करना है, बचना है इस समय। 10 तारीख और 11 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली में जो है मकर राशि वाले लग्न में आएंगे, तो ये सातवें घर को देखेंगे और देखिएगा कि 10 तारीख और 11 तारीख को व्यापार और नौकरी में जो दिक्कतें आ रही थी वह ठीक हो जाएंगी। पार्टनरशिपिंग में जो दिक्कतें आ रही थी वह ठीक हो जाएंगी। जीवन साथी से तालमेल जो खराब हो रहा था वह ठीक हो जाएंगे। विवाह के लिए उपयुक्त और मन चाहे रिश्ते आने चालू हो जाएंगे। विदेश यात्राओं की संभावनाएं बढ़नी चालू हो जाएंगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है इस समय कि आपका व्यापार तरक्की के रास्तों पर चलना चालू हो जाएगा। यही नहीं, 10 और 11 तारीख को जो है सम्मान भी मिलेगा आपको और बाहर जाने की कुछ न कुछ स्थितियों में सुधार और पिता की तरक्की देखिए कितने अच्छे खुलने चालू हो जाएंगे। 12 और 13 तारीख को चंद्रमा धनेश हो जाएगा, यह भी एक लाभकारी समय रहेगा क्योंकि गज केसरी योग की स्थिति में रहने वाला रहेगा। तो 12 और 13 तारीख को धन संचय होने चालू हो जाएंगे, यात्राएं होंगी। आप अपने जीवन में प्रेमी या प्रेमिका से मिलने के लिए बहुत दूर जा सकते हैं। आपके जीवन साथी और के बीच में आप लोगों को मतभेद जो हो रहे थे वह ठीक हो जाएंगे। जीवन साथी के तरक्की के रास्ते भी इस समय खुलने चालू हो जाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात इस समय क्या रहने वाला है कि बुरे से बुरे परिस्थितियों में भी धन की कमी नहीं होने वाली है। 14 और 15 तारीख को सरकारी कामकाज का लाभ मिलेगा। परिवार के प्रत्येक लोग आपको सपोर्ट कर देंगे। नए व्यापार शुरुआत हो जाएगा। नौकरी में परिवर्तन के अच्छे रास्ते खुलने चालू हो जाएंगे। धार्मिक यात्राएं आप कर पाएंगे। खंदानी प्रॉपर्टी विवाद की समस्याएं सॉल्व हो जाएंगी। तृतीय संतान की तरक्की के अलावा लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का लाभ मिलेगा। यह सप्ताह भी बहुत बेहतर है आपके लिए मकर राशि वाले। फिर भी पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं मकर राशि वाले तो क्या करना चाहिए? तो मैं यही बोलूंगा, पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो आपको जो है सबसे आसान मैं यही बोलूंगा, सिर्फ आपको 8 और 9 तारीख को कंटिन्यू दोनों दिन भगवान शिव को पानी वाला नारियल फोड़ करके उसके जल को अर्पित करिएगा और उसी को प्रसाद के रूप में ग्रहण करिएगा। और पूरे सप्ताह को जो है ना आटे का चूरमा बना करके गणेश जी को भोग लगाइए और माता दुर्गा को भोग लगाइए। बस बेहतर उपाय यही है आपके लिए।
कुंभ राशि वाले, अगर आपके लिए साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करना चाहे तो देखिए, सप्ताह का शुरुआत जो होगा ना, 8 तारीख और 9 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के आय स्थान में रहेंगे। कुंभ राशि वाले चंद्रमा षष्ठेश होते हैं। षष्ठेश का आय में जाना यह दिखाता है कि 8 और 9 तारीख को जो भी इनकम होगा, यानी अपने कर्ज की समाप्ति आप करिएगा। 8 और 9 तारीख को थोड़ा तनाव और डिप्रेशन हो सकता है, शॉपिंग वगैरह में थोड़े पैसे खर्च कर सकते हैं, लोन चुकता आप कर सकते हैं। 8 और 9 तारीख को थोड़ा सा किसी किसी कारण से आपके लव रिलेशन में या पिता से मतभेद हो सकते हैं या पिता का स्वास्थ्य खराब हो सकता है, तो आपको ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। 10 तारीख और 11 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के द्वादश हो जाएंगे, यानी 10 और 11 को पैसे खर्च होंगे। 10 और 11 को थोड़ा तनाव और डिप्रेशन तो रहेगा ही, लेकिन आपके शत्रुता और कर्ज की मुक्ति के रास्ते खुलेंगे। 10 और 11 तारीख को जो है लंबी यात्राओं का प्रोग्राम बनेगा। देश विदेश की यात्राओं के अलावा देश विदेश से एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लाभ की संभावनाएं बनेंगी और पेट और पैरों की समस्याओं में कमी देखने को मिलेंगे। 12 और 13 तारीख को चंद्रमा आपकी कुंडली के लग्न भाव में आ जाएंगे, ये एक लाभकारी समय रहेगा। 12 और 13 तारीख को आप लोगों का लव रिलेशनशिप मजबूत होगा या आप लोग मिल सकते हैं। 12 और 13 तारीख को जो है व्यापार में विशेष तरक्की होंगे, आपके एम्प्लॉय भी आपको सपोर्ट करेंगे और समाज में मान सम्मान बढ़ता हुआ दिखेगा। 12 और 13 तारीख को जो है बुरे से बुरे परिस्थितियों में धन की कमी नहीं होगी और 12 और 13 तारीख को बहुत ज़्यादा मानसिक शांति देखने को मिलेंगी। 12 और 13 तारीख को जो है यात्राओं का सुखद अनुभव भी होगा और आपके जीवन में जो है इस समय माता आपको सपोर्ट कर देंगे। 14 और 15 तारीख को जो है कुंभ राशि वाले चंद्रमा आपकी कुंडली के धन स्थान में आ जाएंगे, ये एक लाभकारी फल रहेगा। 14 और 15 तारीख को पारिवारिक सपोर्ट मिलेगा, प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि देखने को मिलेंगे। आप किसी को पसंद करते हैं, आप दोनों के बीच में जो है संपर्क स्थापित होगा, आप लोग मिलेंगे और फैसले बहुत ही पॉजिटिवनेस रहने वाले हैं। 14 और 15 तारीख को इस समय जो है थोड़ा सा मार्केट से तो वाणी पर नियंत्रण रखना है और पैर में और हेल्थ का थोड़ा ध्यान रखना है, मतलब फूडिंग से आपको ज़्यादा हैवी फूडिंग से बचने की आवश्यकता रहेगी। ससुराल पक्ष से तालमेल अच्छे रहेंगे, बहुत सारे लोगों से मिलिएगा, समय बहुत ही हैप्पीनेस रहेगा, नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन के योग दिखेंगे और बैठे बैठे धन की प्राप्ति भी हो जाएगी। फिर भी पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं कुंभ राशि वाले, पूरे सप्ताह सिर्फ सिर्फ प्रत्येक दिन आपको 51 बार या 108 बार ओम नमः ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना है और प्रत्येक दिन कोशिश करिएगा घर से निकलने से पूर्व चंदन का तिलक लगाने का। मीन राशि वाले अगर आपके लिए साप्ताहिक राशिफल की चर्चा करना चाहें तो देखिए, सप्ताह का शुरुआत यानी 8 तारीख और 9 तारीख को जो रहेगा चंद्रमा कर्म क्षेत्र में रहेंगे, यानी सप्ताह का शुरुआत जो कर्म क्षेत्र वाला रहेगा मीन राशि वाले, ये बहुत ही अच्छा रहेगा। अतः 8 और 9 तारीख को मीन राशि वाले नए व्यापार और नए नौकरी नौकरी के अवसर प्रारंभ होंगे। त्रिकोण का केंद्र में जाना लाभकारी फल देगा। अतः 8 और 9 तारीख को लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का लाभ मिलेगा।
सरकारी कामकाज का लाभ मिलेगा, समाज में ख्याति होगी, वाहन और संपत्ति के अलावा माता पिता से सुखों में वृद्धि देखने को मिलेंगे। इस समय अपनी बुद्धिमत्ता के बल पे और अपनी चालाकी के बल पे एक बड़े स्थितियों को सुधार करिएगा और इस समय इतने इनकम आएंगे कि आपसे शत्रु भी दूर हो जाएंगे और आपके सीनियर जो आपके ही खिलाफ होकर के बात कर रहे थे ना, वो आपके सपोर्ट में आ जाएंगे, क्योंकि आपके ज्ञान और बुद्धिमत्ता में वृद्धि दिखेगा। 8 और 9 तारीख को जो है आपके जीवन में पुराने नौकरी जो चले गए थे वह रिटर्न होने की स्थितियों में रहेंगे, कॉन्ट्रैक्ट जॉब से परमानेंट होने की स्थितियां भी हो सकती हैं। 10 और 11 तारीख को मीन राशि वाले चंद्रमा आय स्थान में आएगा और यह लाभकारी है, यानी 10 और 11 तारीख को भी लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का लाभ मिलेगा, संतान सुखों में वृद्धि देखने को मिलेंगे, गले का, पेट का, हृदय के रोगों में सुधार देखने को मिलेगा और बुरे से बुरे परिस्थितियों में भी शांति रहेगी। यही नहीं, 10 और 11 तारीख को आपके प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि होगा। आप लोगों के बीच में प्रेम संबंध में जो है आप लोग एक दूसरे से मिल सकते हैं और बुरे से बुरे परिस्थितियों में मानसिक शांति देखने को मिलेंगे। 12 और 13 तारीख को सावधान रहिएगा मीन राशि वाले, क्योंकि 12 और 13 तारीख को विदेश जाने की संभावनाएं तो बनेंगी, हालांकि 10 और 11 को विदेश जाने की संभावनाएं बनेंगी। 12 और 13 को जो है व्यर्थ के धन को खर्च को रोकना है, दूसरे के लिटिगेशन में नहीं पड़ना है और धन खर्च करने से पूर्व जो है जेन्युइनिटी की पहचान कर लीजिएगा। 12 और 13 तारीख को जो है आपके लव रिलेशन में या दाम्पत्य जीवन में ज़्यादा पैसे खर्च हो सकते हैं, तो आपको ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। 14 और 15 तारीख को चंद्रमा लग्नस्थ हो जाएगा, जब लग्नस्थ हो जाएगा तो लाभकारी फल देगा। अतः मीन राशि वाले 14 और 15 को विवाह के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे रिश्ते आएंगे। इस समय सरकारी कामकाज का लाभ मिलेगा, वाहन और संपत्ति का सुख, माता पिता से लाभ, बुद्धिमत्ता के प्रयोग में आपकी ख्याति प्राप्त होगी। यही नहीं, 14 और 15 तारीख को जीवन साथी भी आपको सपोर्ट करने वाले रहेंगे और आपके व्यापार में कोई बड़ा इन्वेस्टर भी मिल जाएंगे। यही नहीं, इस समय छूटे हुई नौकरी और मनचाहा ट्रांसफर और पोस्टिंग भी हो जाएगा। तो पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाने के लिए क्या है, पूरे सप्ताह को बेहतर बनाने के लिए अपने जीवन साथी को पूरे सप्ताह कुछ न कुछ पैसे दीजिए। अगर जीवन साथी नहीं है तो पूरे सप्ताह को बहुत बेहतर बनाने के लिए माता को प्रत्येक दिन कुछ न तो कुछ धन अवश्य दीजिए और पूरे सप्ताह शिवलिंग पे पानी वाला नारियल अवश्य अर्पित करिए, बेहतर आपके लिए रहेगा मीन राशि वाले। <clears throat> प्रिय दर्शकों, पूरे सप्ताह का राशिफल मैंने मेष राशि से लेकर के मीन राशि वाले प्रस्तुत किया है। तो उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी सब संतुष्ट होंगे। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।